क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में चैप्टर फोर यानी magnetic effect of electric current से एक सवाल आता है, derivation of magnetic field due to solenoid. और पीवाईक्यू में आप बहुत बार देखेंगे derive the expression of magnetic field due to a current carrying solenoid. तो अगर हम लोग किसी भी सोलेनॉइड की बात करें, अगर मान लीजिए हमारे पास एक सोलेनॉइड है, ये Current Carrying Solenoid है, तो Current Carrying Solenoid का जो मैग्नेटिक फील्ड का डेरिवेशन करोगे ना आप, मान लो यहाँ से I current जा रहा है और ये I current इस तरीके से फ्लो करते हुए निकल जा रहा है, तो इसके मैग्नेटिक फील्ड का डेरिवेशन करोगे तो ये एम्पियर सर्क्यूटल लॉ का एक एप्लीकेशन होता है। इस 75 डे हार्ड चैलेंज वाले सीरीज में जो सबसे पहला वीडियो था वो एम्पियर सर्क्यूटल लॉ का ही था। तो एम्पियर सर्क्यूटल लॉ को अप्लाई करके, जो कि आपको मालूम है कि कहता है किसी भी एम्पीरियन लूप के ओवर मैग्नेटिक फील्ड का जो लाइन इंटीग्रल होगा, मतलब मैग्नेटिक फील्ड को जो लेंथ के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे, ये mu naught into total enclosed current, मतलब हम लोग किसी भी किसी भी शेप के कंडक्टर पर जब एम्पियर सर्क्यूटल लॉ लगाते हैं तो एक एम्पीरियन लूप से घेरते हैं, तो वो एम्पीरियन लूप कितना करंट घेर पाया है या इनक्लोज कर पाया है, ये उस आई को दिखाता है। हम अगर सोलेनॉइड के ऊपर पांच नंबर के डेरिवेशन में ये आता है लॉन्ग आंसर टाइप में, हम लोग 75 डे चैलेंज में बहुत कम टाइम में बिना कोई बकवास किए हुए, लाइक सब्सक्राइब ये सब बिना कुछ किए हुए, चुपचाप चुपचाप लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस को बहुत कम टाइम में डिराइव कर रहे हैं। उस सिलसिले में अगर आप इसकी भी डेरिवेशन की बात करेंगे तो जब इससे करंट पास करेगा तो इसका मैग्नेटिक फील्ड बनता है। मैग्नेटिक फील्ड को डिराइव करने से पहले कुछ बेसिक एजम्पशन समझ लीजिए कि सोलेनॉइड के आउटसाइड वाले रीजन में हम लोग magnetic field near to zero लेकर के चलते हैं आउटसाइड वाले रीजन में, और अगर हम लोग अगर हम लोग इनसाइड की बात करें, मतलब इंटीरियर वॉल्यूम ऑफ सोलेनॉइड की बात करें, इनसाइड हम लोग मैग्नेटिक फील्ड को बी यानी एक कांस्टेंट वैल्यू लेकर के चलते हैं। मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे निकालेंगे तो वो डिपेंड करेगा करंट के डायरेक्शन पे। जो फिगर मैंने बनाया है इस फिगर में अगर राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करें, करंट की दिशा में हाथ को कर्ल करें, तो ये थंब हमारा पॉइंट कर रहा है हॉरिजॉन्टली आगे की ओर, यहां पर ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन का डायरेक्शन हो जाएगा इंटीरियर वॉल्यूम में, सोलेनॉइड के इनसाइड वॉल्यूम में। इन एजम्पशंस के आधार पर हम लोग किसी भी सोलेनॉइड का या Current Carrying Solenoid का मैग्नेटिक फील्ड बड़े आसानी से डिराइव कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं बोर्ड में ये क्वेश्चन कैसे आता है। तो बोर्ड में जब ये क्वेश्चन आएगा तो पांच नंबर में आएगा और यही रहेगा, derive the expression of magnetic field due to a current carrying solenoid. तो यहाँ पर हम लोग दोनों जैसे पांच नंबर के क्वेश्चन में एक फॉर्मेलिटी करते हैं, जो थ्योरी थोड़ा बहुत लिखना होता है, तो उसमें हमने ये एज्यूम कर लिया है, हम लोग एज्यूम कर लेंगे कि हमारे पास एक सोलेनॉइड है, ये बहुत लॉन्ग सोलेनॉइड है। लॉन्ग सोलेनॉइड मतलब ऐसा सोलेनॉइड जिस सोलेनॉइड का जो लेंथ होता है ना सोलेनॉइड का एक लेंथ होता है और एक इसके टर्न का रेडियस होता है। तो अगर लेंथ रेडियस के रिस्पेक्ट में बहुत ज्यादा है, मतलब रेडियस बहुत कम है और लेंथ बहुत ज्यादा है, तो ये लॉन्ग सोलेनॉइड के कैटेगरी में आता है। और हम लोगों को अपने क्लास ट्वेल्थ में लॉन्ग सोलेनॉइड को ही डील करना है। तो हमने मान लिया कि हमारे पास एक सोलेनॉइड है जिससे करंट आई फ्लो कर रहा है, है ना, करंट आई इस तरीके से फ्लो कर रहा है, ठीक है। और इस Current Carrying Solenoid का हमको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। ऑब्वियस सी बात है कि एम्पियर सर्किटल लॉ यूज करेंगे। तो हमने मान लिया कि I current यहां से एंटर कर रहा है, यहां से निकल रहा है। इसकी टर्न डेंसिटी, टर्न डेंसिटी आप समझिए मैं किसको बोलता हूं। टर्न डेंसिटी का मतलब number of turns per unit length, मतलब इस सोलेनॉइड के एक मीटर में हमने एज्यूम कर लिया है कि टोटल स्मॉल एन टर्न है, मतलब एक मीटर में स्मॉल एन टर्न है। और इसका जो लेंथ है, मतलब इस सोलेनॉइड का जो लेंथ है हम लोगों ने एल एज्यूम कर लिया है। अब क्या करते हैं, इसी सोलेनॉइड को, क्योंकि इस पर एम्पियर सर्क्यूटल लॉ लगाना है तो कोई लूप से घेरना पड़ेगा। एक रेक्टेंगुलर एम्पीरियन लूप से इसको हम लोग घेर देते हैं। इस सोलेनॉइड को हम लोग एक रेक्टेंगुलर एम्पीरियन लूप से घेर देते हैं, ठीक है। ये हमारे पास एक रेक्टेंगुलर एम्पीरियन लूप है, इससे हम लोग इस सोलेनॉइड को इनक्लोज कर देते हैं, ठीक है। अब ध्यान ये रखना है कि इस लूप का कुछ भी नाम रख देते हैं, अपने मन से नाम रख देते हैं इसका पी क्यू आर एस, इस एम्पीरियन लूप का नाम रख देते हैं। इस एम्पीरियन लूप का जो लेंथ होगा वो similar to length of solenoid हम लोगों ने एल मान लिया, और इसकी ब्रेथ वैसे कुछ भी मान लो कोई फर्क नहीं पड़ता, मान लेते हैं कि इसकी चौड़ाई जो है वो बी के बराबर है, ठीक है। तो अगर यहां पर आप एम्पियर सर्क्यूटल लॉ लगाएंगे, ठीक है, अप्लाइंग एसीएल या using ACL, using Ampere circuital law आप बोल लीजिए, यूजिंग एम्पियर सर्क्यूटल लॉ, तो एम्पियर सर्क्यूटल लॉ कहता है कि इस एम्पीरियन लूप पर, ये जो हमारा एम्पीरियन लूप है पीक्यूआरएस, इस पीक्यूआरएस लूप पर अगर हम मैग्नेटिक फील्ड का लाइन इंटीग्रल ले लें, मतलब मैग्नेटिक फील्ड को लेंथ के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर दें, तो ये mu naught into total enclosed current के बराबर होगा। टोटल इनक्लोज्ड करंट मतलब इस लूप ने कितने करंट को घेरा है। एक चीज आपको समझाना चाहता हूं, इस सोलेनॉइड में आपने माना था कि प्रति मीटर में, मतलब एक मीटर में कितना टर्न है, स्मॉल एन टर्न, ये टर्न डेंसिटी है। तो आपने एल, एल लेंथ को इनक्लोज किया है, आपने सोलेनॉइड के एल लेंथ को इस लूप से इनक्लोज किया है, तो एल लेंथ में कितना टर्न हो जाएगा, एन एल टर्न। मतलब अगर हम लोग बात करें कि यहां पर कितना करंट इनक्लोज हुआ, तो एक टर्न में इनक्लोज हुआ I current, और टोटल मान लीजिए अगर सपोज करिए कैपिटल एन को हम लोग नंबर ऑफ टर्न्स मान लेते हैं, जितना टर्न इनक्लोज हुआ है, तो करंट क्या हो जाएगा, mu naught capital N into I. Capital N मतलब कितना नंबर ऑफ टर्न्स इनक्लोज हुआ है, कितना नंबर ऑफ टर्न्स इनक्लोज हुआ है एक मीटर में एन, तो एल मीटर में एन गुने एल। हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं म्यू नॉट एन एल के बराबर। याद रखिएगा यहाँ पर एन जो है एन इंटू एल यानी टोटल नंबर ऑफ टर्न है, कंफ्यूज नहीं होना है। Small N is the turn density, मतलब एक मीटर में कितना टर्न, and capital N is the total number of turns. बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, एकदम सिंपली इसको समझ जाना है। अब इस लूप की अगर बात करें तो P Q, Q R, R S, S P, ये चार पाथ से मिलके बना हुआ है ये लूप। तो अगर हम इसको ब्रेक कर देते हैं इन चार पाथ्स में अलग अलग तरीके से, तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, पी डी एल अक्रॉस पहले पी क्यू, पी से क्यू आए, ठीक है, फिर B D L across Q R, Q से आर गए, फिर B D L across, B D L मतलब मैग्नेटिक फील्ड और लाइन का डॉट प्रोडक्ट करेंगे और उसका इंटीग्रल ले लेंगे, आर एस, ठीक है, आर एस, फिर जाए तो बी डी एल एस पी, है ना, इसके अलॉन्ग अगर हम लोग इंटीग्रेट करें तो इसकी वैल्यू क्या आई हुई है, म्यू नॉट, लोगों ने अभी निकाल के रखा हुआ है, mu naught, mu naught N L I, N L I, I लिखना मैं भूल गया था, है ना, mu naught N L I, ठीक है। यहाँ पे अगर I current जा रहा है और I current निकल रही है, मैंने पहले दिखा रखा है, ये आपके पास सीन बन जाएगा। अब अगर आप गौर फरमाओगे ना, मतलब अगर आप थोड़ा सा सेंसिटिव होकर के इस चीज को देखते हो, समझो इस चीज को, आप अगर P से Q आते हो तो P से Q का लेंथ एलिमेंट, P से Q का लेंथ एलिमेंट नीचे की तरफ है, और अगर मैग्नेटिक फील्ड यहां एग्जिस्ट करता भी है तो मैग्नेटिक फील्ड किधर एग्जिस्ट करता है, आपको क्या बता रखा है अभी जस्ट आपको बताया था इससे पिछले वाले स्लाइड में, करंट चूंकि इस तरीके से फ्लो कर रहा है, using right hand thumb rule, यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बनेगा वो इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन बनेगा इनसाइड वॉल्यूम में। तो इस पीक्यू पाथ की अगर बात करें, इस पीक्यू पाथ की अगर बात करें तो इस पीक्यू का लेंथ एलिमेंट नीचे की तरफ है। अभी मैं पीक्यू के लिए समझा रहा हूं, लेंथ एलिमेंट नीचे की तरफ है और मैग्नेटिक फील्ड आगे की तरफ है, मतलब इसका जो डीएल है वो नीचे की तरफ है, ये मैं पीक्यू की बात कर रहा हूं, और मैग्नेटिक फील्ड आगे की तरफ है, दोनों के एंगल, दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री है। तो बी डॉट डीएल क्या होगा, B D L cos 90, B dot DL का मतलब डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, A dot B, A B cos theta, तो बी डॉट डीएल क्या होगा, B D L cos 90, cos 90 तो जीरो होता है, तो ये वाला जो टर्म है आपका पी क्यू, ये आपका हो जाएगा जीरो। मतलब इसका अगर आप मैग्नेटिक फील्ड और लेंथ का डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो लेंथ नीचे है, मैग्नेटिक फील्ड आगे है, तो डॉट प्रोडक्ट जीरो, क्योंकि एंगल 90 डिग्री। सेम वही सीन बनेगा आर एस के साथ भी, आर एस का जो आर एस का जो लेंथ एलिमेंट है वो ऊपर की तरफ है, आर से एस जाने के लिए आपको ऊपर के अलोंग चलना पड़ेगा और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है तो वापस से इसका भी डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा। मतलब B B D L across P Q, इस पी क्यू के अक्रॉस और इस आर एस के अक्रॉस, ये पी क्यू में हमने दिखा दिया, आर एस में क्या होगा डी एल, मतलब लेंथ एलिमेंट ऊपर है, मैग्नेटिक फील्ड इस तरीके से है, यहां पर भी एंगल 90 डिग्री होगा। आपको मालूम है A dot B, A B cos 90, ए बी कॉस थीटा अगर थीटा हो तो, लेकिन यहां पर 90 डिग्री आ रहा है तो ए बी कॉस 90 या बी डॉट डी एल, तो B D L cos 90, cos 90 zero. तो इस पी क्यू के अक्रॉस और इस, इस आर एस के अक्रॉस, आर एस कहाँ है, ये आर एस, इसका तो जीरो हो जाएगा पी क्यू का और आर एस का। मतलब आपका जो ये चार पेयर बना इस लूप का, एम्पियर सर्कुलर लॉ वाले लूप का, इसमें इस भाई साहब की वैल्यू जीरो हो गई, पी क्यू वाले भाई साहब की वैल्यू, इस भाई साहब की वैल्यू, आर एस की वैल्यू, ये भी क्या हो गई, जीरो। क्यों? क्योंकि डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा। समझ रहे हैं आप मेरी बात? अब अगर आप बात करें किसकी, क्यू आर की, ये दोनों तो जीरो हो गया। अब क्यू आर की बात करते हैं तो क्यू आर में देखिए मैग्नेटिक फील्ड भी आगे, देखिए क्यू आर में मैग्नेटिक फील्ड भी आगे और लेंथ एलिमेंट भी आगे। तो यहां पे अगर बी डी एल आप निकालोगे, जब दोनों सेम दिशा में हो तो बी डॉट डी एल क्या आएगा, क्या आएगा, B D L cos zero, B D L cos zero, cos zero कितना होता है, वन। मैं ये बता रहा हूं किसके लिए, क्यू आर पाथ के लिए। पी क्यू पाथ का जीरो हो चुका, आर एस पाथ का जीरो हो चुका क्योंकि परपेंडिकुलर था। मैं बात कर रहा हूं क्यू आर पाथ के लिए, तो क्यू आर पाथ में B D L cos zero, cos zero कितना होता है, वन। ये हमारे पास क्या बच जाएगा, B D L, B D L cos zero, cos zero one, तो ये क्या बच जाएगा, बी डी एल। मतलब आपका जो क्यू आर के अलोंग बचेगा वो क्या बच जाएगा, बी डी एल। उसमें भी मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है तो उसको बाहर निकाल देंगे, इंटीग्रेशन के अंदर में बस डी एल बच जाएगा। लेकिन उसको आराम आराम से सीखना है, हड़बड़ाना नहीं है, हुलबुलाना नहीं है। ये तीन तो हो गया, बच गया एसपी। एसपी का क्या करना है, ये तो आउटसाइड में है, आउटसाइड में, आउटसाइड वाले रीजन में यहां पर तो मैग्नेटिक फील्ड कितना है, जीरो। अब यही अजम्पशन सिखाया था। तो आउटसाइड वाले रीजन में जब बी ही जीरो हो गया, जब बी ही जीरो हो गया तो बी डॉट डी एल तो जीरो होना ही है, मतलब ये वाला पार्ट भी क्या हो जाएगा, जीरो। मतलब ये हो जाएगा mu naught N L I. मतलब हमको सिर्फ क्या लेना है, बस क्यू आर के अलोंग बचा मीनिंगफुल इंटीग्रेशन। पी क्यू गया 90 डिग्री से, एस आर एस गया 90 डिग्री से, और एस पी साहब का तो मैग्नेटिक फील्ड जीरो है भैया, तो काय को इंटीग्रेट करना, किसको इंटीग्रेट करोगे? तो अपने पास जो, अपने पास जो इस पूरे लूप में मीनिंगफुल पाथ बचा वो क्या बचा, बस बस क्यू आर बचा, बस क्यू आर बचा। और क्यू आर में भी क्या बच गया, बी डी एल। अब अगले स्लाइड पे चलते हैं। इस बी डी एल में हमारे पास बाकी तो zero plus B D L plus zero plus zero, B D L में से बी को बाहर निकाल देते हैं। ऐसा क्यों साहब, ऐसा क्यों साहब? ऐसा इसलिए क्योंकि सोलेनॉइड के इनसाइड वॉल्यूम में हर जगह पर मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट होता है और कांस्टेंट को लात मार के इंटीग्रेशन से बाहर निकाल देते हैं। ये बच गया किसके बराबर, mu naught N L I के बराबर। ओ भैया, अब इस डीएल का अगर इंटीग्रेशन करिएगा, डीएल के अगर इंटीग्रेशन करब तो डीएल का इंटीग्रेशन एल हो जाएगा। डीएल मतलब छोटा छोटा लेंथ, इसको जीरो से एल तक इंटीग्रेट करेंगे तो एल हो जाएगा। तो बी इंटू एल आपके पास क्या आ गया, mu naught N L I. तो एल से एल गया, आपके पास बी बराबर क्या बच गया, mu naught N I, mu naught N I. ठीक है, यहां पर म्यू नॉट जो है आप बढ़िया से जानते हैं, परमिएबिलिटी है। ये क्या है? परमिएबिलिटी है फ्री स्पेस का, नहीं। और आई जो है करंट थ्रू ईच टर्न है, आपको ये तो पहले लिखवा दिया है, एन के बारे में भी लिखवा दिया है, ये टर्न डेंसिटी है। तो इस तरीके से हम लोगों ने सोलेनॉइड के मैग्नेटिक फील्ड का डेरिवेशन कर लिया। आपको 75, ये भी वीडियो एक बच्चे के कमेंट पर मैंने बनाया था, कोई विष्णु नाम का बच्चा था जिसने कमेंट किया था सोलेनॉइड की वीडियो बना दीजिए, तो मैंने बना दिया। आप लोगों को और भी अगर किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए और जो मुझे लगेगा कि इंपॉर्टेंट है करवा देना चाहिए तो मैं जरूर करवा दूंगा। सोलेनॉइड को अपने क्लास नोट्स में लिख दीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि अगर आपकी और कोई रिक्वायरमेंट है तो। Thank you so much.